हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आपकी 2023 में पटवारी लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड और कनिष्ठ सहायक की परीक्षा होने वाली है, जिसमें कि उत्तराखंड जीके से क्वेश्चन बनने वाले हैं। जिस तरह से आपने देखा होगा, पुलिस कांस्टेबल में यूकेपीएससी के द्वारा उत्तराखंड के सामान्य ज्ञान के बेसिक से बेसिक क्वेश्चन दिए गए, जिसका जो लेवल था वो ईजी था। तो इसी तरह से आपको फॉरेस्ट गार्ड, पटवारी लेखपाल के लिए भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर पढ़ने हैं, क्योंकि मोस्टली पुलिस कांस्टेबल में भी सिर्फ इंपॉर्टेंट जो टॉपिक रहते हैं उनसे क्वेश्चन बने थे और मैं उत्तराखंड सामान्य अध्ययन वाली प्लेलिस्ट में ऐसे टॉपिक को आपको समझाते रहती हूँ। तो आज हंड्रेड ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आपके 2023 में होने वाली सभी उत्तराखंड से संबंधित सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि इसी तरह के सेम क्वेश्चन पुलिस कांस्टेबल में भी पूछे गए यूकेपीएससी द्वारा, और यूकेपीएससी द्वारा ही हमारे अन्य एग्जाम भी करवाए जाने हैं। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं हमारे hundred most important Uttarakhand GK के प्रश्न। देखिए, सबसे पहला इसमें प्रश्न दिया गया है कि उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे, और यही क्वेश्चन आपका पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में भी आया था कि उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे, तो ये थे नित्यानंद स्वामी। अब है प्रथम निर्वाचित चुनाव द्वारा मुख्यमंत्री कौन थे। अगर इसी क्वेश्चन को इस तरह से पूछा जाएगा कि प्रथम निर्वाचित चुनाव द्वारा मुख्यमंत्री कौन थे, तो निर्वाचित चुनाव द्वारा थे नारायण दत्त तिवारी। तो ये क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट का हमने दो पार्ट दिखा दिए कि इस तरह से दो क्वेश्चन पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में बोला है उत्तराखंड के प्रथम एडवोकेट जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था, तो ये किया गया था सुधांशु धुलिया को, ठीक है, एडवोकेट जनरल के रूप में। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला है कि कौन से क्षेत्र को कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है, तो देखिए पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में कुमाऊं केसरी पूछा था, जिसका राइट आंसर था बद्रीदत्त पांडे। अब यहाँ पर क्षेत्र पूछा है कुमाऊं का बारदोली, और इसी तरह से पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में आपसे गढ़वाल का बारदोली पूछा था, जिसका राइट आंसर था गुजड़ू, और यहाँ पर कुमाऊं का बारदोली पूछा है तो इसका राइट आंसर होगा सल्ट क्षेत्र को, ठीक है। तो इसी तरह से आपको बिल्कुल मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो उत्तराखंड जीके के टॉपिक होते हैं उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर पढ़ने हैं, ताकि आपका जो पढ़ाई का लेवल है वो ऊपर उठता जाए। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हम साथ साथ में अपनी पटवारी लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड और कनिष्ठ सहायक की तैयारी करेंगे। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, अशोक कालीन शिलालेख राज्य के किस स्थान पे हैं, तो ये है देहरादून कालसी स्थान पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना पौड़ी स्थित कण्वाश्रम में की थी, यह जो किस नदी के तट पर था, तो ये था मालिनी नदी के तट पर। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड में मैती आंदोलन का उद्देश्य क्या था। जिस तरह से पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में पूछा गया था कि जो डोला पालकी आंदोलन है वो किससे संबंधित था, तो उसका राइट आंसर होगा शिल्पकारों से वो संबंधित था, और मैं बार बार आपको ये क्वेश्चन रिपीट भी करवाते रहती थी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेवन में पूछा है कि मैती आंदोलन का उद्देश्य क्या था, तो इसका जो उद्देश्य होता है वो है वृक्षारोपण को बढ़ाना, जिसमें कि जो स्त्रियाँ होती हैं वो वृक्ष का रोपण करती है अपने मैत में, मायके में। अब है क्वेश्चन नंबर एट जिसमें कि बोला है उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस वेद में मिलता है? तो ये मिलता है ऋग्वेद में, जो कि सबसे पुराना वेद है। किस मुगल शाहजादा ने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था? तो ये लिया था दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह ने। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, टिहरी गढ़वाल में ढांडक आंदोलन किससे संबंधित है? तो जितने भी उत्तराखंड के आंदोलन होते हैं तो वो किसी न किसी चीज़ से संबंधित ही होंगे और वो हमें उद्देश्य पता होने चाहिए। जैसे कि मैती आंदोलन वृक्षारोपण से है, ढांडक आंदोलन किससे संबंधित है? मजदूरों से ये संबंधित था और डोला पालकी आपका शिल्पकारों से संबंधित था। तो इस तरह आपको याद रखने हैं आंदोलन के उद्देश्य किससे संबंधित थे। अब क्वेश्चन नंबर इलेवंथ में बोला है उत्तराखंड राज्य का सबसे बड़ा कागज कारखाना कहाँ है? तो ये है आपका लाल कुआँ में। और लाल कुआँ कहाँ पड़ता है? हल्द्वानी के पास, यानी कि किस जिले में? नैनीताल जिले में। ठीक है, उत्तराखंड का ये सबसे बड़ा कारखाना है सेंचुरी पेपर मिल। ठीक है, सेंचुरी पेपर मिल का नाम आपने सुना ही होगा। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में बोला है उत्तराखंड में हुक्का क्लब स्थित है। हुक्का क्लब कहाँ स्थित है? अल्मोड़ा में ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है कि गढ़वाल पेंटिंग्स पुस्तक के रचयिता कौन है? तो ये है मुकुंदी लाल। और आपसे पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में पूछा था कि गढ़वाल की दिवंगत विभूतियों जो ये पुस्तक है, ये रचना है, वो किसने की थी? तो वो की थी भक्त दर्शन ने। तो भक्त दर्शन की आपको रचनाएं याद होनी चाहिए, उन्होंने की थी गढ़वाल की दिवंगत विभूतियों की रचना। तो जो उत्तराखंड की मेन मेन पुस्तकें होती है जिनकी रचना होती है तो उनके आपको रचनाकार पता होने चाहिए। तो गढ़वाल पेंटिंग्स तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि मुकुंदी लाल द्वारा रचित है। प्रसिद्ध गुफा शैलचित्र लाखू उड्डियार कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है अल्मोड़ा जिले में। अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना हुई थी 1912 में। ठीक है, कांग्रेस कमेटी से भी क्वेश्चन आया था पुलिस कांस्टेबल में। उत्तराखंड राज्य की स्थापना पूछी गई है 9 नवंबर 2000 को और इसका जो उत्तरांचल से उत्तराखंड नाम हुआ वो हुआ 1 जनवरी 2007 को। यहाँ के राज्य चिन्ह का जो प्रतीक चिन्ह होते हैं उसका निर्धारण हुआ था आपका सन 2001 में। सन 2001 से प्रतीक चिन्हों की शुरुआत हो गई थी उत्तराखंड में। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में बोला है उत्तराखंड की किस महिला को बैडमिंटन क्वीन के नाम से भी जाना जाता है? तो ये है मधुमिता बिष्ट उत्तराखंड की, जिनको बैडमिंटन क्वीन के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर एटीन में बोला है उत्तराखंड के किस शहर को पहाड़ों की रानी के नाम से जाना जाता है? तो यह है देहरादून का मसूरी, जिसको पहाड़ों की रानी के नाम से जाना जाता है। और अगर आपसे पूछा जाएगा कि पहाड़ों के राजा के नाम से किस क्षेत्र को जाना जाता है तो वह भी क्षेत्र देहरादून के अंदर ही आता है, जो कि है क्या है? चकराता। चकराता को पहाड़ों का राजा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है उत्तराखंड में लीची नगर नाम से प्रख्यात है। उत्तराखंड में नहीं बल्कि देश भर में भी भारत देश का जो लीची के लिए प्रमुख शहर है वो है देहरादून, जो कि उत्तराखंड की अस्थायी राजधानी है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में बोला है, उत्तराखंड में छोटा कश्मीर नाम से प्रख्यात है। तो छोटा कश्मीर नाम से कौन प्रख्यात है? पिथौरागढ़। उत्तराखंड का पिथौरागढ़ जिला, जो कि उत्तराखंड के छोटे कश्मीर, मिनी कश्मीर इसको कहा जाता है, मिनी कश्मीर के नाम से ये विख्यात। तो फ्रेंड्स, ये सभी क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इनको बिल्कुल अपने दिमाग में बसा लो। इसी तरह से मैं और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाते रहूँगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में है, उत्तराखंड में झीलों का नगर। झीलों का नगर किसे कहा जाता है? नैनीताल को। नैनीताल में कई झीलें हैं। उत्तराखंड का बारदौली किस स्थान या स्थल को कहा जाता है? उत्तराखंड का बारदौली कहा जाता है सल्ट को, ठीक है। अब है अल्मोड़ा में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई? होम रूल लीग से क्वेश्चन बनता है कि इसकी स्थापना कब हुई, तो ये हुई थी 1914 में। अब पूछा है गोपेश्वर के त्रिशूल पर अंकित लेख बारह सौ अड़सठ ईस्वी में किस शासक की विजयों का वर्णन मिलता है? तो गोपेश्वर के त्रिशूल लेख पर अशोक चल्ल के विजयों का वर्णन मिलता है, अशोक चल्ल के। किस वर्ष कुमाऊं का गोरखा साम्राज्य में विलय हुआ था? कुमाऊं का गोरखा साम्राज्य में विलय कब हुआ? 1790 में हुआ। और गोरखाओं ने लगभग 25 वर्ष कुमाऊं पर शासन किया। अब देखिए कुमाऊं विश्वविद्यालय की स्थापना वर्ष हमसे पूछा गया है, तो ये हुई थी 1973 में कुमाऊं विश्वविद्यालय के यू की स्थापना। क्वेश्चन नंबर 27 है, उत्तराखंड में गांधी जी ने देहरादून की यात्रा किस वर्ष की थी? तो इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है कि गांधी जी ने देहरादून की यात्रा कब की थी, तो इन्होंने की थी 1916 में। उत्तराखंड राज्य को सर्वाधिक प्रभावित करने वाली आपदा कौन सी है? तो उत्तराखंड की जो सबसे भयंकर आपदाएँ होती हैं वो है भूस्खलन और बाढ़। भूस्खलन और बाढ़। कुमाऊं का प्रथम स्वाधीनता संग्राम सेनानी कौन था? तो ये थे कुमा कालू मेहरा, ठीक है, कालू मेहरा थे कुमाऊं के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियासी में राज्य में कौन उपस्थित हुए? तो फ्रेंड्स जो ये कांग्रेस के अधिवेशन होते हैं तो इनमें जो भी उत्तराखंड से प्रतिभाग लेते हैं तो वो किस सन में लेते हैं और कौन लेते हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है। ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको ध्यान में रखना कि जितने भी कांग्रेस के अधिवेशन हुए हैं उनके सन आपको पता होने चाहिए, या फिर आपको साथ ही साथ ये भी पता होना चाहिए कि उत्तराखंड से किस अधिवेशन में किसने भाग लिया, जो कि उत्तराखंड के निवासी है। तो यहाँ पर देखो हमसे क्या पूछ लिया है कि कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियासी में राज्य में से कौन उपस्थित था, तो ये थे Jwala Dutt Joshi. Question number thirty one है, शक्ति समाचार पत्र का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? ये हुआ था पंद्रह सितंबर 1918।
और कुमाऊं में सबसे पहले समाचार पत्रों का प्रकाशन संपादन किसने स्टार्ट किया था? तो यही क्वेश्चन आया था पुलिस कांस्टेबल के एग्ज़ाम में, जिसका राइट आंसर क्या होना था? बुद्धि बल्लभ पंत, ठीक है? बद्रीदत्त पांडे नहीं होगा इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर होगा बुद्धि बल्लभ पंत ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन मैंने आपको करवा दिया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, शक्ति समाचार पत्र का प्रारंभ पंद्रह सितंबर 1918 को हुआ। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में आया है आपका राष्ट्रीय उद्यानों से एक क्वेश्चन बना है, कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी 1936 में। हेली नेशनल पार्क से इसकी नाम की इसकी शुरुआत हुई थी, जिसका नाम वर्ष क्या था उन्नीस सौ सत्तावन में बदलकर कॉर्बेट नेशनल पार्क रख दिया गया, जो कि किसके नाम पर है? स्वर्गीय जिम कॉर्बेट, महान प्रकृतिवादी प्रख्यात जंतु संरक्षणवादी की स्मृति में कर दिया गया था। ठीक है, सबसे पहले हेली नेशनल पार्क इसका नाम था 1936 तक। उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम बदलकर कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि जिम कॉर्बेट के नाम पर रख दिया, जो कि एक प्रकृतिवादी थे, यानी कि वे जंतुओं से प्यार करते थे और उनका संरक्षण करते थे। फिर इसका नाम जो बदलकर रामगंगा हुआ था, पहले उन्नीस सौ सत्तावन से पहले इसका जो नाम था वो रामगंगा नेशनल पार्क भी हुआ था, लेकिन अभी तक इसका जो नाम है वो कॉर्बेट नेशनल पार्क ही चल रहा है। इसकी स्थापना वर्ष आपको याद होना चाहिए और ये कहाँ है वो भी आपको पता होना चाहिए। ये रामनगर में है, जो कि नैनीताल जिले के अंतर्गत आता है और इसका जो विस्तार है वो रामनगर प्लस पौड़ी गढ़वाल दोनों में है, ठीक है। लेकिन इसका जो मुख्य प्रवेश द्वार है वो रामनगर से है, इसीलिए कई लोग इसको रामनगर से जानते हैं। लेकिन पौड़ी और रामनगर दोनों ही क्षेत्रों में इसका विस्तार है। यहाँ तक कि जो पौड़ी गढ़वाल जिला है वहाँ कॉर्बेट नेशनल पार्क का ज़्यादा क्षेत्र आता है, ठीक है। ज़्यादा परसेंट यहाँ जो पौड़ी गढ़वाल है यहाँ तक फैला हुआ है, वो कम रामनगर में फैला है, लेकिन प्रवेश द्वार जो है रामनगर में है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में बोला है विनियोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे क्वेश्चन बना है वन्य जीव विहार से, देहरादून में ये स्थित है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में बोला है उत्तराखंड में विनियोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार की स्थापना अब हमसे पूछ ली गई है, जो कि हुई थी 1993 में। उत्तराखंड राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हमसे पूछ लिया गया है, जो कि कहाँ है? गंगोत्री उत्तरकाशी में ये स्थित है। यहाँ पर हमसे पूछा है सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान। अगर हम सबसे राज, सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान बोला होता तो वो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क होता, ठीक है। अब देखो सबसे बड़ा कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? गंगोत्री। अब ये कितना बड़ा है तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि इसका क्षेत्रफल कितना है। तो यहाँ पर देखिए 2390 किलोमीटर स्क्वायर, यानी कि वर्ग किलोमीटर, 2390 वर्ग किलोमीटर ये उत्तरकाशी में फैला हुआ है। इसीलिए ये हमारे राज्य का सबसे बड़ा क्या है, राष्ट्रीय उद्यान है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन जो कि इम्पोर्टेंट है, ये आपका सन 2016 वाले पुलिस कांस्टेबल की परीक्षा में भी आया था कि हजरत अलाउद्दीन अहमद साबिर की दरगाह कहाँ स्थित है, जिसको क्या कहते हैं, पिराने कलियर भी कहा जाता है, पिराने कलियर, जो कि इनकी दरगाह है कि इनकी हजरत अलाउद्दीन अहमद साबिर की, ठीक है। ये है हरिद्वार के रुड़की में स्थित। अगर हरिद्वार ऑप्शन में होगा तो हरिद्वार भी राइट होगा, लेकिन आपसे मेनली लोकेशन पूछी है तो ये रुड़की में स्थित है पिराने कलियर, ठीक है, पिराने कलियर। उत्तराखंड में सबसे ऊँचा बाँध पूछा है तो ये है टिहरी बाँध, जो कि काफी प्रसिद्ध है। उत्तराखंड में उत्यासु बाँध परियोजना, देखो परियोजनाओं से क्वेश्चन बनते हैं तो आपको परियोजनाओं की वीडियो भी मैंने बनाई हुई है कि उत्तराखंड में कौन सी परियोजना किस नदी पर स्थित है और किस जिले पर स्थित है, ठीक है। तो उत्यासु बाँध परियोजना मैंने आपको बताया था, ये अलकनंदा नदी पर स्थित है। अब है इचारी बाँध परियोजना किस नदी पर स्थित है, तो ये है टोंस नदी पर स्थित। उत्तराखंड में लोहारी नाग पाला जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है, तो यह है भागीरथी नदी पर स्थित। क्वेश्चन नंबर 42 में हमसे पूछा है उत्तराखंड के किस शहर को गंगा द्वार के नाम से भी जाना जाता है, तो ये जाना जाता है हरिद्वार को। इसी तरह से मैंने जितने भी उत्तराखंड के स्थल हैं जिनका पुराने पुराना नाम जो है कुछ और है और पौराणिक नाम कुछ और है और अभी जो नया नाम है वर्तमान नाम कुछ और है, तो इसकी लिस्ट भी मैंने आपको उत्तराखंड सामान्य अध्ययन वाली प्लेलिस्ट में करवाई है। आप सभी उत्तराखंड के जितने भी शहर हैं उनके पुराने नाम याद कर लीजिए, क्योंकि किसी से भी पूछा जा सकता है। उत्तराखंड के किसी शहर, यहाँ पर गंगा द्वार का पूछा गया है तो ये हरिद्वार होगा राइट आंसर। बाकी इस तरह से और भी स्थल है जिनके पुराने नाम कुछ और हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 43 है, किसने महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा में भाग लिया था? महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा में भाग लिया था भैरव दत्त जोशी ने। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक, भैरव दत्त जोशी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44 जिसमें पूछा है गढ़ केसरी नाम से प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी कौन थे? तो ये थे अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा। लेकिन आपसे कुमाऊं केसरी पूछा जाएगा तो उसका राइट आंसर होगा बद्रीदत्त पांडे, जो कि आपके अभी ही पुलिस कांस्टेबल वाले एग्जाम में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 45 है, भारत के स्वतंत्र होने के समय गढ़वाल का राजा कौन था? ये थे मानवेंद्र शाह, ठीक है। तो ये टिहरी के विलय के समय थे Manvendra Shah. Question number forty six में बोला है कोटेश्वर गुफा कहाँ स्थित है? ये है उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में कोटेश्वर गुफा स्थित है। क्वेश्चन नंबर 47 है नीलकंठ मंदिर किस जनपद में स्थित है? नीलकंठ मंदिर है पौड़ी गढ़वाल जिले में स्थित। क्वेश्चन नंबर 48 है कौशिकी देवी का मंदिर किस जनपद में स्थित है? अल्मोड़ा जिले में यह मंदिर आता है, कौशिकी देवी का मंदिर, और गोलू देवता का चेतई मंदिर भी अल्मोड़ा जिले में आता है जो कि प्रसिद्ध है। अब देखिए उत्तराखंड राज्य के प्रथम राज्यपाल पूछ लिया है, जिस तरह से पुलिस कांस्टेबल ने प्रथम मुख्यमंत्री पूछा था तो यहाँ पर पूछा है राज्यपाल, जो कि है सुरजीत सिंह बरनाला। इसी तरह आपको मुख्यमंत्री की भी पूरी लिस्ट याद होनी चाहिए और राज्यपाल की भी पूरी लिस्ट याद होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, उत्तराखंड राज्य का राजकीय फूल पूछा है ब्रह्म कमल।
जिसका वैज्ञानिक नाम पूछेंगे तो होगा सोसूरिया अबविलेटा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन। तो यहाँ पूछा है, उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कुणिंद के समकालीन कौन थे? इनके समकालीन पूछा है तो मौर्य लोग इनके समकालीन थे। तपोवन में किसने तपस्या की थी? तपोवन में तपस्या की थी लक्ष्मण ने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है, पाली भाषा के बौद्ध साहित्यों में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए प्रयुक्त शब्द है। तो ये शब्द है हिमवंत। तो इसको याद रखना, हिमवंत यह शब्द है। उसी तरह से कुमाऊं को मानसखंड और गढ़वाल को केदारखंड कहा गया है, किसमें? स्कंद पुराण में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर में बोला है, आदि शंकराचार्य ने कब केदारनाथ तीर्थ में देह त्याग किया था? ये किया था 820 ईस्वी में। और प्लस इससे ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि आदि शंकराचार्य ने अपना जो, उनकी जो समाधि है वो किस ज़िले में है? तो वो है रुद्रप्रयाग ज़िले में, केदारनाथ में। ठीक है, केदारनाथ में उनकी समाधि है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है, उत्तराखंड में उच्च न्यायालय स्थित है। उत्तराखंड का उच्च न्यायालय स्थित है नैनीताल ज़िले में। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, उत्तराखंड की स्थापना पूछी है, जो कि अभी अब मैंने आपको बता ही दिया, नौ नवंबर दो हज़ार। अब पूछा है उत्तराखंड नाम, उत्तरांचल से उत्तराखंड किस वर्ष हुआ है, तो ये भी आपको पता ही है, एक जनवरी 2007 को। उत्तराखंड में पालकी योजना का संबंध किससे है? पालकी योजना पूछा है, डोला पालकी आंदोलन नहीं बोला है, तो यहाँ पर आप अच्छी तरह पढ़िएगा, योजना बोला है तो ये है स्वास्थ्य सुविधा से पालकी योजना संबंध है। ठीक है, अंग्रेज़ों और गोरखों के मध्य जो संगौली संधि हुई कब हुई थी? तो ये हुई थी 1816 में। और इसका स्थान भी पूछ लिया जाता है कि संगौली स्थान कहाँ है, तो ये आता है आपका बिहार में। ठीक है, तो ये भी आपसे क्वेश्चन बन सकता है, 1816 में ये संधि हुई थी। अब देखो गोरखों ने गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार कब किया, तो ये किया था 1804 में संपूर्ण अधिकार गोरखों ने गढ़वाल पर कर लिया था। पहले कुमाऊं पर किया 1790 में, फिर गढ़वाल पर। गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी की संज्ञा किसे दी गई है? तो ये दी गई है तीलू रौतेली को। तीलू रौतेली को उत्तराखंड में झांसी की रानी कहा जाता है। ठीक है, तो इस तरह से आपको उपनाम भी याद होने चाहिए। उत्तराखंड के जितनी भी महान विभूतियाँ हैं तो उनको उपनाम दिए गए हैं, तो उसकी लिस्ट भी आपको याद होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान स्थित है। अगर आप इसको इंग्लिश में बोले तो ये होता है एम्स। ठीक है, तो एम्स कहाँ स्थित है? ऋषिकेश में, जिसकी स्थापना हुई 2004 में। उत्तराखंड में ऋषिकेश में क्या है? एम्स है, 2004 में इसकी स्थापना हुई। उत्तराखंड में जड़ी बूटी शोध संस्थान कहाँ स्थित है? यह है गोपेश्वर में। गोपेश्वर कहाँ पड़ता है आपका? चमोली ज़िले में। तो उत्तराखंड के जो संस्थान है उनकी लिस्ट छोटी सी लिस्ट है, उसको आपको याद करना होगा, जो कि मैंने उत्तराखंड सामान्य अध्ययन वाली प्लेलिस्ट में डाली है और उसको याद करने की ट्रिक भी आपको बताई है।
Building research institute and structural engineering centre स्थित है। तो इंजीनियरिंग सेंटर कहाँ स्थित है? रुड़की में स्थित है। अलकनंदा और मंदाकिनी नदी का संगम स्थल है। तो इन दोनों नदियों का संगम स्थल कहाँ होगा? आपको पंच प्रयाग याद होने चाहिए, जिसमें आपको पता होना चाहिए कि कौन सा संगम कहाँ पर होता है। जिस तरह से उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल की एग्ज़ाम जो कि 18 दिसंबर को हुआ था, उसमें हमसे पूछ लिया गया था कि जो अलकनंदा और आ, क्या कहते हैं आपका भागीरथी, अलकनंदा और भागीरथी का संगम कहाँ होता है, तो उसमें राइट आंसर था देवप्रयाग, जहाँ से गंगा, भागीरथी का नाम गंगा पड़ जाता है। तो इसी तरह यहाँ पर पूछा है अलकनंदा और मंदाकिनी का, तो इसके लिए आपको पंच प्रयाग याद होने चाहिए। तो पंच प्रयाग में क्या होता है, आपका अलकनंदा के साथ किसी एक नदी का संगम होता है। सारे प्रयागों में अलकनंदा नदी आपको देखने को मिलेगी। आपको याद क्या करनी है, दूसरे नंबर वाली नदी। तो मंदाकिनी नदी कहाँ है? यह है रुद्रप्रयाग में, जिसमें कि बाढ़ आई थी। ठीक है, पेशावर कांड के नेता कौन थे? नेता या हीरो कह सकते हैं उनको। पेशावर कांड सभी को पता ही होगा, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पेशावर कांड के हीरो थे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन में गढ़वाल के लिए केदारखंड, कुमाऊं के लिए मानसखंड, ये कहाँ प्रयुक्त किया गया है? यह है स्कंद पुराण में। ठीक है, स्कंद पुराण में माया क्षेत्र हरिद्वार से हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को क्या कहा गया है? माया क्षेत्र हरिद्वार से हिमालय तक केदारखंड कहा गया है, यानी कि गढ़वाल कहा गया है। ठीक है, माया क्षेत्र से हरिद्वार तक गढ़वाल है। अब देखिए आगे स्कंद पुराण में नंदा देवी पर्वत से कालागिरी तक क्षेत्र को क्या कहा गया है? तो इसे कहा गया है कुमाऊं, यानी कि मानस खंड इसको कहा गया है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि नंदा देवी पर्वत से कालागिरी तक कुमाऊं कहा जाता है और हरिद्वार से हिमालय तक, माया क्षेत्र से हिमालय तक इसको गढ़वाल केदारखंड कहा जाता है। ठीक है, पुराणों के अनुसार मानव के आदि पूर्व मनु का जो निवास स्थान धन के देवता कुबेर की राजधानी बद्रिकाश्रम के पास किस स्थान पर क्या था? तो ये किया गया था अलकापुरी पर। देखिए यहाँ पे प्रश्न में ही आपको कई सारे क्वेश्चन देखने के लिए मिल रहे हैं कि पुराणों के अनुसार मानव के आदि पुरुष कौन है, तो वो है मनु। ठीक है, और इनका निवास स्थान और धन के देवता, यहाँ पे धन के देवता कुबेर की राजधानी भी बता दी गई है बद्रिकाश्रम। ठीक है, धन के देवता कुबेर की राजधानी कहाँ पड़ती है? बद्रिकाश्रम में पड़ती है। मनु का निवास स्थान पूछा है तो वो है अलकापुरी। ठीक है, यहाँ पर इतनी सारी चीजें आपको देखने के लिए मिल रही है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, उत्तराखंड के किस व्यक्ति को उत्तराखंड का आजाद के नाम से जाना जाता है? तो ये है श्रीधर की मोठी। आप इसको याद रखना, उत्तराखंड का आजाद के नाम से इनको जाना जाता है श्रीधर की मोठी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, किसे अल्मोड़ा की बेटी वो पाकिस्तान की बहू के नाम से जाना जाता है? तो यह है आयरिन पंत। ठीक है, यहाँ ये भी आपको उपनाम उपनाम में दिख जाएंगे, टिंचरी माई और ठगुली देवी के नाम से जाना जाता है दीपा देवी को। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है, उत्तराखंड के किस नगर को उत्तर का वाराणसी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है बागेश्वर को। यहाँ ये बागेश्वर जो है सरयू और गोमती नदी के संगम पर स्थित है। यही क्वेश्चन आपका पुलिस कांस्टेबल में भी आया था। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है, चक्रवर्ती सम्राट भरत, जिनके नाम पर अपने देश का नाम भारत पड़ा, का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था कण्वाश्रम में, ठीक है, कण्वाश्रम में इनका जन्म हुआ था, याद रखना है आपको। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है, खरपर देव वंश के बाद किस राजवंश ने शासन किया? खरपर देव के बाद आते हैं निम्बर वंश, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है, किस राजा ने समस्त उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का कार्य किया गया, किया था? ईस्टगढ़। उत्तराखंड के जो इष्टगढ़ थे वो उस राजा ने उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया था। कार्तिकेय पूर्व राजाओं की राजभाषा हमसे पूछी गई है, राजभाषा ये काफी एग्जाम में मैंने देखा है। कत्यूरी वंश की जो राजभाषा थी वो थी संस्कृत, ठीक है। चंद वंश का अंतिम शासक कौन था? चंद वंश का अंतिम शासक पूछ लिया गया है तो यह है महेंद्र चंद्र। महेंद्र चंद्र। लेकिन अगर आपसे पहला पूछा जाए या फिर संस्थापक पूछा जाए तो वो आपका राइट आंसर होगा सोमचंद्र, जिन्होंने राजबुंगा किले से क्या किया था, चंद वंश की स्थापना की थी, ठीक है, वो संस्थापक माने जाएँगे। कनकपाल किस वंश का शासक था? तो देखिए पाल, कनकपाल जो थे वो पवार वंश के शासक थे, जो कि गढ़वाल का पवार वंश होता है। तो चंद वंश और पवार वंश से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 में बोला है, आसंती देव राजवंश की प्रारंभिक राजधानी थी, ये थी जोशी मठ में, ठीक है, चमोली में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है, चंपावत स्थित राजबुंगा किला बनवाया था, ये बनवाया था सोमचंद ने, अभी मैंने आपको बता। क्वेश्चन नंबर 83 में बोला, उत्तराखंड राज्य की सीमाएँ कितने भारतीय राज्यों की सीमाओं को छूती है? ये जियोग्राफी हिसाब से क्वेश्चन पूछ लिया गया है। तो उत्तराखंड एक तो हिमाचल प्रदेश से लगता है और उत्तर प्रदेश से लगता है। भारतीय राज्य पूछा है तो हम अपने राज्यों की बात करेंगे। अगर हमसे सिर्फ अगर विदेशी, विदेश पूछा जाता है कि कौन से देशों से सीमाएं लगती है तो हम बाहर के बताते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 84 है, उत्तराखंड राज्य के कितने जिले नेपाल देश की सीमा को स्पर्श करते हैं? तो देखिए ऊधम सिंह नगर से भी नेपाल टच होता है, चंपावत और पिथौरागढ़ से भी टच होता है, ठीक है। तो ये जो भी चीज़ें होती है ना सीमाएँ वाली जियोग्राफिकल, तो ये आपको ऐसे रटने से याद नहीं होगी, ये आपको उत्तराखंड के मैप से याद होगी। आपको उत्तराखंड का मैप याद करना पड़ेगा, उसमें देखना होगा कि कौन सा जिला कहाँ से टच हो रहा है। बार बार अपने रूम पर एक मैप लगा कर देखिए। टिहरी रियासत को किस राजा ने बसाया था? टिहरी रियासत को बसाया था सुदर्शन शाह ने। टिहरी रियासत की राजधानी टिहरी से हटाकर नरेंद्र नगर कब लाई गई थी? तो नरेंद्र नगर लाई गई थी 1924 में, टिहरी से हटाकर नरेंद्र नगर। कत्यूरी राजवंश का संस्थापक पूछा है तो ये थे निम्बरदेव। अब यहाँ पर किले से प्रश्न बना है कि खगमरा किले का निर्माण किसने करवाया था? ये करवाया था भीष्म चंद ने। तो चंद राजाओं ने कुछ किलों के निर्माण करवाए थे जो कि आपको याद होने चाहिए कि कौन सा किला किसने करवाया था। जैसे कि राजबुंगा किला आपका सोमचंद ने बनवाया था।
खगमरा किला भीष्मचंद ने बनवाया था। इसी तरह से अन्य किले भी याद करने हैं जो कि मैंने आपको पहली वीडियो में भी बताए हैं। उत्तराखंड का कौन सा शहर गढ़वाल का द्वार माना जाता है? गढ़वाल का द्वार माना जाता है कोटद्वार, जो कि पौड़ी गढ़वाल से शुरू होता है। लेकिन आपसे अगर कुमाऊं का द्वार पूछ लिया जाएगा तो उसका राइट आंसर क्या होगा? काठ गोदाम, जो कि नैनीताल ज़िले से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यही पूछ लिया गया है जो मैंने आपको बताया कि उत्तराखंड का कौन सा शहर कुमाऊं का द्वार कहलाता है। काठ गोदाम से जो नैनीताल में पड़ता है, हल्द्वानी शहर का एक तरह से ये उपनगर माना जाता है। हल्द्वानी नगर है और उपनगर है काठगोदाम उसके ही समीप। तो उत्तराखंड राज्य के पूर्व में कौन से देश राज्य की सीमा लगती है? पूरब में पूछा है तो देखो पूरब किधर आता है, इस तरफ़ आता है। और इस तरफ़ कौन से देश, कौन सा देश है उत्तराखंड के इस तरफ़? इस तरफ़ है नेपाल देश। तो आपको ये मैप से याद होगा, उत्तराखंड राज्य के पश्चिम में कौन से देश की सीमा लगती है? देश या फिर राज्य, कुछ भी बता सकते हैं आप। तो देश में, देश तो लगता नहीं है पश्चिम की तरफ़, तो क्या लगता है? हिमाचल प्रदेश आता है, ठीक है। अब है पवार परमार वंश की स्थापना कनकपाल ने चांदपुर गढ़ में कब की थी? तो ये की थी आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में। तो देखो परमार वंश की स्थापना का यहाँ से क्वेश्चन में ही आप आंसर ढूंढिए कि इसकी स्थापना किसने की थी? कनकपाल ने की थी। कहाँ से की थी? चांदपुर गढ़ यानी कि चमोली से की थी। कुमाऊं क्षेत्र में भूमि निर्धारण प्रणाली किसके द्वारा शुरुआत की गई? चंद राजाओं ने भूमि निर्धारण प्रणाली की शुरुआत की थी। गणेश नारद मुकुंद व्यास एवं स्कंद गुफाएँ कहाँ स्थित है? ये स्थित है बद्रीनाथ के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96, प्रजातंत्रात्मक शासन के लिए उन्नीस सौ उनतालीस में चार सदस्यीय प्रजामंडल की स्थापना किसके काल में हुई थी? ये हुई थी मानवेंद्र शाह के काल में। अब देख लीजिए आखिरी तीन क्वेश्चन आपके पास है। उत्तराखंड राज्य में पहली बार जेल जाने वाले स्वतंत्रता सेनानी कौन थे? ये थे मोहन सिंह मेहता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 98 है, उत्तराखंड से जेल जाने वाली पहली महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी? ये थी बिसनी देवी शाह, जिनका नाम आपने सुना ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड से भारत के प्रथम थल सेना अध्यक्ष कौन थे? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट नाम है ये, विपिन चंद्र जोशी, उन्नीस सौ तिरानवे उन्नीस सौ चौरानवे। ठीक है, अब बिपिन रावत से भी एक क्वेश्चन आया था, जो कि आया था कि उनका जो निवास स्थल था वो कहाँ था, तो वो था पौड़ी गढ़वाल जिले में। ठीक है, उसका राइट आंसर ये था। अब ये बिपिन चंद्र जोशी जो हैं और बिपिन रावत दोनों अलग अलग हैं, कंफ्यूज मत होइएगा। लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है, उत्तरा भारत और उत्तराखंड की पहली महिला मेजर जनरल कौन है? ये है माया टमटा, जो कि उत्तराखंड और भारत दोनों की ही पहली महिला मेजर जनरल हैं।
तो देखिए, इस वाले जो वीडियो में मैंने उत्तराखंड के हंड्रेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए हैं तो इसी तरह से मैं हर दिन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाते रहूँगी और इन्हीं में से आपके क्वेश्चन बनते रहेंगे हर एग्जाम में 2023 के, ठीक है। तो इस तरह से हमको साथ ही साथ मिलकर तैयारी करनी है। तो फ्रेंड्स, I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।